मैं हाथ हमारा हिलना चाहिए इस चाहिए, दोने इसके अंदर अटकान है आइसा हम पूझे कुछ दिकता रहाँ आप नहीं थान आप इसंट रौखुगे यहाथ मूट ऐस बंद है लेकिन मूट खोल एक यहाव कर लें और पेर को पेर को हमको उठा के यहां उठा के इस तरसे पटकना है और हाथ को ऐसे नहीं लेना है इस तरसे लेना बास इतना ही ठीक है पेर उठा के पटकना है उठा के पटको और सीड़े किदर पेर पटका अभी हाथ पीछे रहना चाहिए हमारा किदर ऐसे यहां सही यहां तकला आना है ठीक है अभी हमको क्या करना है दाय मुणना है दाय मुणने के लिए पहला स्टेप हमारा रहेगा एडी से लेके यहां तक यह एडी हो गया स्टेप नमर वन करो राइड का पैर राइड सब लोग देखो राइड राइड उजवा आभी देखो वापस सावदान में आजाओ सावदान में है सब लोग बस इतना है एडी राइड का एडी पैर है स्टेप नमर वन बस देखना सामने ही है अभी तक मैं टन नहीं हुआ ह जब मैं टन मारूँगा, कैसे मारूँगा? यह पंज्या है, पंज्या को मैं दबाओंगा, पंज्या को दबा के ऐसे खड़ा रहूँगा, अब यह बॉडी मेरा, यह पैर जो है पूरा इकदम स्टेट है, और यहाँ पे जुका है मैं, सब यह सेकंड स्टेप होगा और थर्ड स्टेप यही पेर को मैं उठाऊंगा यह हो गया डाय मूट गया मैं ठीक है? ओके सावदान में आजाओ सावदान पोईशन में आजाओ बराव सावदान में रहो 80 से 80 मिली हुआ है हाथ को देखो हमारे हाथ के पंजे को देखो यह पैंट की सिलाई देखो और यह मूट इस सरे से नहीं रहेगा ऐसे ऐसे दबाना है पांचो के पांचो उंगलिया और अंगुटा ऐसा दबाओ ऐसा ऐसा दबाओ अंगुटा यह आंगुट ऐसे यह उंगली को सामने वाला उंगली को दबाना है और ऐसे रखना है ठीक है सिलाई किदर है यहाँ पे यह सिलाई भी देख़ो आपकी सिलाई कहाँ पे है उस सिलाई के पीछे रहेगा ठीक है अब यहाँ को दाएं बुढ़ना है पर और अब Steph 1 क्या रहेगा यह स्टेप 1 यह इतना ही मैंने क्या हिलाई है यह स्टेप 1 स्टेप 2 यह स्टेप 3 समझगे अभी रेडी रहो स्टेप 1 बोलोंगा तब आपको खाली एक ही पेर हिलाना है step one step one खाली एकी तुमारा देखो दोनों पैर हिला है, एकी पैर हिलना है, step one हो गया बराबर, आभी step two में क्या करना है हमको, दूसरा पैर को पंजे से दबाके यहाँ position में राना है, step two, बराबर, step three, पटको, समझ गे, देखना उधर ही है, आभी क्योंकि दाया वहाँ पे है, वापस, वापस continue करेंगे वो side से, right के पैर को पहला हिलाना है, step one, step one में right पैर उस दिशा में जाएगा, दाया वहाँ पे रहेगा आपका, एकी पैर हिलाना है, पहला, step one, step two, दूसरे पंजे से, step three, वापस आभी direct step one बोलूँगा, step one याने एकी पैर को, 80 से हिलाना है आपको, step one, एकी पैर को, step two, पंजे से, दूसरा पैर, आभी उस पैर को पटकना है, उपर लेके, step three, समझ गया है, वापस, step one, step two, step three, समझ गया है, इस तरह से मुणना है हमको, हर पैर का कमांड है, हर पैर का कमांड, आभी दोनों एक साथ करेंगे, पहले का इसे दोने एक साथ में ही करना रहता है, यह पैर, 80 से गुमाना है, और यह पैर, पंजे से गुमाना है, बरार, यह से, यह हो गया, और, यह हो गया, यह दो इसमें करना आपको, ठीक है, प्रेट, एक साथ, दाए मुणेंगे, दाए मुट, बरार, स्टेप, दो, पटको, अभी कैसा है, एक ही टाइम पे, दोनों पैर को हिलाना है, यह पहला स्टेप हो गया, और दूसरा स्टेप है, पटकने का, प्रेट, एक साथ, दाए मुणेंगे, दाए मुट, दोनों पैर एक ही टाइम पे, और स्टेप त्री, अभी दो स्टेप में हमको करना है, स्टेप ओन और स्टेप दू, स्टेप ओन में दोनों पैर को हिलाना है, यह दैन मेरों को, एक एडी से हिलेगा, और एक पंजे से हि Step 2, step 1, step 2, अभी देखो हमको हाथ नहीं हिलना है हाथ इस सरह से हिलना नहीं है, सिल भी धेखो, यह जावदान पॉइच्छन है, बरा हो रहे हैं, यहाँ पर मेरी दरफ खाले, सिल्य, यह जावदान पॉइच्छन है, यह step 1 हो गया, बार गुंगे में, step 2, वापस में, step 1, य हो गया स्टेप टू स्टेप वण और स्टेप टू के लिए मेरा पैर पठकेगा स्टेप वण के लिए दोनों पैर मेरे को लाना है ठीक है अंदाय मुंडनी की दर्म यहने राइट साइड में स्टेप वण स्टेप टू स्टेप टू हाथ बरावर हमारे सिलाई के यही पे रहेगा हाथ का मुमेंट जैसे हम तन हो जाएगा अब लेकिन सिलाई के दबा के अपने को सिलाई को पकड़ना है Step 1 Step 2 यह हो गया हमारा दाया मोड़ा समझ गये आप लोग एक कैसे step by step हम लोग करेंगे तो पाता चलेगा हमको अगर step by step नहीं करेंगे तो एक साथ हमको आएगा नहीं हम लोग गिर जाएंगे Step 1 में क्या करना है यह 80 से अभी step तीन step में अगर हम लोग करेंगे तो हमको पाता चलेगा है कि पहला हमको यह 80 का इस्तिमाल करना है यह हो गया एक साथान पोजिशन में हमारा जिस तरह से पेर ऐसा है ऐसा रहेगा और यह पेर ऐसा रहेगा समझ गये आप लोग दूसरा पेर को उसी तरह में जे साथान पोजिशन में लाना है तो मैं क्या करूँगा यह पंजी से यह दूसरा हो गया और यह टाइट रखूँगा समझ गये आईशा डिला रखेगा नहीं बरा और दिखेगा अईसा रखेँगा तो बरा और दिखेगा बरा और यह पोजिशन हो गया और यह मैं पटकूँगा तो यह ऐसा समझ गये ऐसे पटकना है मुझे ठीक है अभी स्टेप उन करेंगे स्टेप टू करेंगे और स्टेप त्री करेंगे अभी मैं स्टेप बोलूँगा दाए मुझन हमको सावदान पोजिशन में हमारा आम उठा इस तरह से दबाएगा बराबर है और यह सिलाई के पीछे रहेगा ठीक है सिलाई के पीछे है सबका और अभी हमको गुमाना है बरा और है गुमाना है पहले राइट का पैर एडी से इस सिलाई सबका step 1 सामने ही देख रहा हूँ मैं मैं हिलानी मैं मेरे तरफ ही देखवा समझे step 1 में क्या होगा यह देखवा मेरा पैर कौन सा हिला है अभी मैं southern पोजिशन में हूँ मेरा left का पैर हिलानी है सिर्फ right का पैर हिला है और मैं देख रहा हूँ कहाँ पर सामने देख रहा हूँ जब ये पैर 80 से 80 से ने पंजे से मैं गुमाँगा तो ये पोजिशन देगा स्ट्रेट फिर बात में तिसरा मैं ऐसे पटकूंगा अभी ये पैर मेरा सीधा ये फैल आने है तो मेरे को जब ये घुमाना है तो ये इधर तक घुमाना है ताकि मैं सावदान पोजिशन में आने के लिए इस सरा से आऊँगा और यहाँ पे रहूँगा तो ये सावदान पोजिशन में आ गया ठीक है पहला घुमाते समय आप ये इसमें आ जाओ सावधान मेरे तरफ देखो step one में सिर्व यही एड़ी घुमाना है यहाँ तक सावधान में हमारा पंजे में गाप रहना चाहिए ठीक है step one सिर्फ एग पेर मेरे तरफ देखना है step two में पंजे को step two पंजे से प्ढ़ एफ ड़ आओ और लंबा खड़ा रहो वो पेर एकदम ए रहना चाहे पंजेब पे खड़ा है सब लोग स्टेब थ्री कटक ना है वापस एक ही पेर को हिलाना है स्टेब वन स्टेब टू स्टेब थ्री कटक ना है स्टेब वन स्टेब टू स्टेब थ्री समझ गए स्टेप बॉन स्टेप टू स्टेप त्री आपी समझ रहे है कैसे समझेगा जैसे जो पहला पहला आता है देख लो आप जितना प्रैक्टिस कर रहे है उतना तुमको परफेक्ट रहो होगे लेट आओगे तो आईसा रहता है कि ठीक है आज के लिए काफी है किना प्रैक्टिस करोगे जैसे आप लोग जितना वग्त दोगे उतना आप लोग बन दे जाओगे शुरुआअब में आप देख लो आपको कुछ नहीं आता रहेगा लेकिन जैसे जैसे आप लोग अटेंड करोगे प्रैक्टिस करोगे बराव कि ने जैसे प्रैक्टिस करोगे तो इसे आप बन जाओगे बराव कि ने शुरुआ तुम्हारी थी तब तुम भी घुमे तुम्हारी शुरुआ थी तब तुम भी घुमे तुम्हारी शुरुआ थ सभी सेटेक्स कर yo स कोई आधे गंटे में सिंख जाएंगा कोई गंटे में सीज़ा एक गंटे में आप फे कोई देडर गंटे में आजे मैं जरौ जाएंगे को ETH नबंचेस थी रहा रहा है यह निया अगा बंगा तो यह चीज रहती है हमारे शुरुवात होती है लेकिन जब हम लोग एक डाम पर्फेट बन जाएंगे तो इस तरह से बनेंगे यह पोश्टन यह स्टेट हो गए लेकिन यह कैसा है ची स्टेप बेस्टेप हम लोग करेंगे तो हमको आजाएगा ज्यादा वक्त देंगे हम तो हमको आजाएगा और कंटिनुई प्रैक्टिस करेंगे तो हम कभी नहीं भूलेंगे समझ गए आप लोग सावधान विश्राम डाय मूड बाय मूड पीछे मूड सब रहते हैं अभी पीछे मूडने के लिए यहां तक आना है हमको पर यह पोजिशन भी अगर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे तो बड़ार आएगा फिर बाद में ऐसे पीछे मूड पूरा यानि यह पैर मेरा यहां से लेके यहां तक गया यह सावधान पोजिशन में और फिर बाद में यहां पर ऐसे आए तो इसके ल अगर मैं रहू या ना रहू मगर आप खुद करना चाहोगे तो तो आ जाएगा ठीक है ओके आज के लिए काफियर ठीक है